Welcome back दोस्तों, आज के सेशन में हम लोग जीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। दोस्तों जैसे कि हम लोग जानते हैं कि प्रत्येक दिन हम लोग 30 एमसीक्यू क्वेश्चंस को कवर करते हैं जो कि हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र कौन सा है। त्वरण एक्सेलरेशन ज्ञात करने का सही फॉर्मूला इनमें से कौन सा है। कमेंट बॉक्स में राइट आंसर को कमेंट करना है और लास्ट में अपना 30 क्वेश्चंस का स्कोर भी बताना है। ऑप्शन है A equal to nu plus V T, A होगा स्मॉल में, ठीक है, न्यू प्लस वी टी, या फिर A equal to V plus U upon T, A equal to V plus U upon two, ठीक है, you by two, या फिर A equal to V minus U by T, A equal to V minus U बटे टी। तो कमेंट कीजिएगा राइट आंसर क्या होगा। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। त्वरण निकालने का सही फॉर्मूला है ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? त्वरण, द्रव्यमान, बल या फिर वेग। त्वरण, द्रव्यमान, बल या फिर वेग। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा द्रव्यमान, ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा द्रव्यमान। अगला क्वेश्चन देखिए कि प्लांक के अचर में किसका आयाम होता है? प्लांक है, ठीक है, प्लांक के अचर में किसका आयाम होता है? रेखीय गति, कोणीय गति, बल या फिर ऊर्जा का। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा कोणीय गति, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा कोणीय गति। अगला क्वेश्चन देखिए, एक लड़की झूले पर बैठी स्थिति में बैठी स्थिति में झूला झूल रही है, उस लकड़ी के खड़े हो जाने, लड़की के, ठीक है, यहाँ पे लड़की होना चाहिए, के खड़े हो जाने पर दोलनों का आवर्तकाल क्या होगा? दोलन का आवर्तकाल, ठीक है, झूला पर कोई लड़की झूल रही है, अगर वो खड़ी हो जाती है तो दोलन के आवर्तकाल पर क्या असर पड़ेगा? ठीक है, लड़की की ऊंचाई पर निर्भर करेगा, अधिक हो जाएगा, अपरिवर्तित रहेगा या फिर कम हो जाएगा। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि दोलन गति, दोलन गति जो होगा वो कम हो जाएगा, ठीक है, खड़े हो जाने पर दोलन गति, आवर्तकाल का जो दोलन गति होता है वो कम हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि किसी चली हुई वस्तु के वेग को दो गुना कर दिया जाए तो उसका, चली हुई वस्तु के वेग को दो गुना कर दिया जाए तो उसका क्या होगा? गतिज ऊर्जा दो गुनी हो जाती है, गतिज ऊर्जा चार गुना हो जाती है, भार दोगुना हो जाता है या त्वरण दो गुना हो जाता है। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा गतिज ऊर्जा चार गुना हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, गतिज ऊर्जा चार गुना हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किसी पिंड के द्रव्यमान तथा भार में अंतर होता है। किसी पिंड के द्रव्यमान तथा भार में अंतर होता है क्योंकि द्रव्यमान अपरिवर्तनीय होता है जबकि भार स्थिर रहता है, या फिर द्रव्यमान स्थिर रहता है जबकि भार परिवर्तनशील रहता है या परिवर्तनीय रहता है। दोनों सत्य है या फिर दोनों गलत है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, यानी कि द्रव्यमान स्थिर रहता है जबकि भार परिवर्तनशील रहता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण बल के व्युत्क्रमानुपाती होता है यानी कि अपोजिट होता है, बल के अनुक्रमानुपाती होता है, बल के प्रभाव के स्वतंत्र होता है या फिर शून्य होता है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बल के अनुक्रमानुपाती होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रतिक्रिया के बराबर वह विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह है न्यूटन के गति के विस्मयक प्रथम नियम, ठीक है, या फिर न्यूटन के गति का द्वितीय नियम, तृतीय नियम होगा या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन क्या बोल रहा, प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है। इसका मतलब है कि एक्शन रिएक्शन लॉ गति के कौन से नियम को प्रभावित करता है या कौन से नियम से रिलेटेड है एक्शन रिएक्शन लॉ। तो देखिए तृतीय नियम इसका राइट आंसर होगा। न्यूटन के गति का प्रथम नियम जड़त्व का नियम कहलाता है कि कोई वस्तु जिस अवस्था में रहना पसंद करता है वो उसी अवस्था में रहता है, वो अपना अवस्था या अपना दिशा तभी चेंज करता है जबकि उसमें एक्सटर्नल फोर्स ना लग जाए, ठीक है। गति का द्वितीय नियम जो है संवेग संरक्षण का नियम है और तृतीय नियम जो है वो एक्शन रिएक्शन लॉ है, क्रिया प्रतिक्रिया नियम। अगला क्वेश्चन, जल में तैरना न्यूटन के गति के किस नियम के कारण संभव है? जल में तैरना प्रथम नियम, द्वितीय नियम, तृतीय नियम या फिर इनमें से सभी। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा तृतीय नियम, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा तृतीय नियम। अगला क्वेश्चन देखिए, कोई पिंड तब तक विरामावस्था में ही बना रहेगा जब तक उस पर की बाह्य बल कार्य नहीं करता है। यह कथन किसका है? आइंस्टीन का, आर्किमिडीज, गैलीलियो या फिर न्यूटन। कोई भी वस्तु विरामावस्था में ही बना रहता है और वो जब तक वैसा रहता है, ठीक है, जब तक कि कोई बाह्य बल उस पर कार्य ना करे। देखिए न्यूटन का पहला नियम ये बताता है कि कोई भी वस्तु जिस अवस्था में रह रहा है वो उसी अवस्था में रहना पसंद करता है। वो अपना अवस्था या डायरेक्शन तभी चेंज करता है, अपना शेप तभी चेंज करता है जबकि उसमें एक्सटर्नल फोर्स ना लग जाए। तो ये न्यूटन के द्वारा कहा गया कथन है, ठीक है। और न्यूटन के प्रथम नियम जिनको कहा जाता है जड़त्व का नियम। अगला क्वेश्चन देखिए कि बल की परिभाषा आती है न्यूटन से, न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम से, गति के दूसरे नियम से, गति के पहले नियम से या फिर गति के तीसरे नियम से। बल की परिभाषा आती है न्यूटन के कौन से नियम से? देखिए बल की परिभाषा आता है न्यूटन के प्रथम नियम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 981 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी पिंड उस गुणधर्म को क्या कहते हैं? किसी पिंड उस गुणधर्म को क्या कहते हैं जिससे वह सीधी रेखा में विरामा या एक समान गति की स्थिति में किसी भी परिवर्तन का विरोध करती है, किसी भी परिवर्तन का विरोध करती है। देखिए हमेशा क्वेश्चंस का लैंग्वेज सिर्फ चेंज है, बाद बाकी बोल एक ही रहा है, ठीक है। कौन से नियम पर आधारित है ये? जड़त्व, कुछ भार, अक्रिया, अक्रियता या फिर गतिहीनता। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा जड़त्व, जो कि न्यूटन की गति का प्रथम नियम है कि कोई अवस्था, कोई पिंड या कोई वस्तु सीधी रेखा में विरामा या एक समान गति की स्थिति में किसी भी परिवर्तन का विरोध करती है, ये गुणधर्म जड़त्व का नियम कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूटन के पहले नियम को भी कहते हैं जड़त्व का नियम, ऊर्जा का नियम, संवेग का नियम या फिर आघूर्ण का नियम। न्यूटन के पहले नियम को भी कहते हैं। तो न्यूटन के पहले नियम को क्या कहते हैं? तो जड़त्व का नियम कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा।
अगला क्वेश्चन है कि गाड़ी खींचता हुआ घोड़ा किस किस बल के कारण आगे बढ़ता है? पृथ्वी द्वारा घोड़े पर पैरों, घोड़े के पैरों पर आरोपित बल से, या घोड़े द्वारा अपने पैरों से पृथ्वी पर आरोपित बल से, घोड़े द्वारा गाड़ी पर आरोपित बल से, या गाड़ी द्वारा घोड़े पर आरोपित बल से। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा ऑप्शन के साथ और बताइए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। गाड़ी खींचता हुआ घोड़ा किस बल के कारण आगे बढ़ता है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी द्वारा घोड़े के पैरों पर आरोपित बल से गाड़ी आगे बढ़ता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चलती हुई बस जब अचानक ब्रेक लगती है या लगाती है, उसमें बैठे हुए यात्री आगे की दिशा में गिरते हैं, इसको किसके द्वारा समझाया जा सकता है? न्यूटन के दूसरे नियम, न्यूटन के पहले नियम से, न्यूटन के तीसरे नियम से, या फिर सापेक्षता सिद्धांत से। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा न्यूटन के प्रथम नियम। ठीक है, इन्हीं को कहेंगे जड़त्व का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है रॉकेट की कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित होती है? रॉकेट की कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित होती है? न्यूटन के प्रथम नियम, न्यूटन के द्वितीय नियम, आर्किमिडीज के सिद्धांत, या फिर न्यूटन के तृतीय नियम। रॉकेट के कार्य प्रणाली ये तीसरे नियम पर आधारित है, एक्शन रिएक्शन लॉ। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है अश्व, अश्व यानी कि घोड़ा यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही यानी कि जो घोड़े के ऊपर में जो बैठा हुआ है कि गिरने की आकांक्षा का कारण है द्रव्यमान के संरक्षण नियम, या फिर विश्राम जड़त्व गति का तीसरा नियम, या जड़त्व आघूर्ण के कारण गिरने की आकांक्षा का कारण होता है। तो ये होगा विश्राम जड़त्व, जड़त्व के नियम के कारण, क्योंकि जब अश्व, जब घोड़ा स्थिर कंडीशन में रहता है, उस कंडीशन में उस पर बैठे आदमी, ठीक है, उसमें बैठे आदमी जो है वो स्थिर कंडीशन में रहता है। घोड़ा जैसे ही अचानक चलना प्रारंभ करता है, घोड़ा ठीक है, घोड़ा जैसे ही आगे की ओर चलना प्रारंभ करता है, उस पर बैठे जो अश्वारोही है उनको अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि वो जड़त्व मतलब कि एक स्थिर कंडीशन में रहना पसंद करता है, लेकिन निचले का हिस्सा उसका गति कर रहा है, जिसके कारण उनको पीछे की ओर वो गिरना प्रारंभ करता है, यानी कि गिरने की आकांक्षा का कारण होता है उनका जड़त्व के नियम के कारण। ठीक है, जो कि न्यूटन का प्रथम नियम है कि अपोजिट डायरेक्शन में वो मूव करता है और गिरने का चेष्ट का चेष्टा करता है या फिर गिरता भी है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्रिकेट का खिलाड़ी तेजी से आती हुई बॉल को क्यों आने आ, आ, क्यों औने हाथ को पीछे खींचता पकड़ता, खींच कर पकड़ता। कहने का मतलब है कि जब कभी भी क्रिकेटर जो होता है, जो खिलाड़ी गेंद को पकड़ने का जो चेष्टा करता है तो वो अपना हाथ को पीछे की ओर खींचता है जब वो गेंद को कैच लोक रहा होता है या फिर गेंद गेंद को कैच जो है वो पकड़ रहा होता है, ठीक है। उस कंडीशन में वो पीछे की ओर हाथ को खींचता है। इसका क्या कारण है? हो सकता है कि ऑप्शन देखिए, हो सकता है कि उसे अधिक बल लगाने की आवश्यकता हो, या फिर हो सकता है कि उसे कम बल लगाने की आवश्यकता हो, या फिर बल त्वरित स्थिति में यह त्वरित स्थिति में रह सकती है, या फिर बल विश्राम की स्थिति में आ सकती है। तो क्या कारण है हाथ को पीछे की ओर खींचने का? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि विश्राम की स्थिति में आ सकती है, इस कंडीशन में हाथ को पीछे खींचा जाता है। दूसरा रीजन है कि विश्रामावस्था में अगर गेंद रहेगा तो हाथ में चोट भी कम लगेगा और गेंद को पकड़ा भी जा सकता है। इसके कारण खिलाड़ी क्या करता है, अपने हाथों को पीछे की ओर खींचने का कोशिश करता है। बॉल एक्चुअल में क्या होता है कि जब बल्ला के साथ लगता है तो गोल गत बॉल जो है वो गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट होता है, ठीक है। उसको स्थितिज ऊर्जा में लाने के लिए हाथ को पीछे की ओर खींचा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट वन कि बल गुणनफल है द्रव्यमान और वेग का, भार और वेग का, भार और त्वरण का, या फिर द्रव्यमान और त्वरण का। बल गुणनफल है किनका? तो द्रव्यमान और त्वरण इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, द्रव्यमान और त्वरण। नेक्स्ट वन, जब कोई व्यक्ति चंद्रमा पर उतरता है तो उसके शरीर में उपस्थित भार में परिवर्तन होता है, मात्रा तथा भार दोनों में कमी होता है, पदार्थ की मात्रा में परिवर्तन होता है, या फिर भार घट जाता है तथा मात्रा अपरिवर्तित रहती है। क्या होगा इसका राइट आंसर? देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कि भार घट जाता है जबकि मात्रा अपरिवर्तित रहता है, यानी कि जब पृथ्वी से चंद्रमा की ओर कोई व्यक्ति कोई वस्तु जाता है तो लगभग छः गुना भार की कमी होता है। अगर पृथ्वी में किसी व्यक्ति का वजन साठ किलोग्राम होगा तो चंद्रमा में उस व्यक्ति का वजन जो होगा लगभग दस के जी का होगा, ठीक है, मतलब छः गुना वजन घट जाता है, लेकिन मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है। मात्रा का मतलब है कि उनका मॉलिक्यूल्स, उनका एटम्स, मांसपेशी, हड्डी, वो कोई घटता नहीं है और ना ही बढ़ता है। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि हम भूमध्य रेखा में भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो जी का मान क्या होगा? भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर जाते हैं तो कैपिटल जी का मान वही बना रहता है, घटता है, बढ़ता है या 45 डिग्री अक्षांश तक घटता है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कि बढ़ता है। भूमध्य से ध्रुव की ओर जाते हैं तो कैपिटल जी का मान बढ़ता है। और आप लोग कमेंट कीजिएगा कि जी का वैल्यू क्या है, ठीक है। सॉरी, यहाँ कैपिटल जी नहीं होगा, स्मॉल जी होगा, ठीक है। स्मॉल जी का मान ये बढ़ेगा। स्मॉल जी का मान आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर का वजन मैदानों की तुलना में पहाड़ियों पर अधिक होता है, ध्रुवों पर अधिकतम होता है, पृथ्वी की सतह पर सभी जगह, ठीक है, एक समान होता है, एक समान, या फिर विषुवत रेखा पर अधिकतम होता है। तो शरीर का वजन जो है वो ध्रुवों पर अधिक होता है और मध्य पर कम होता है, मध्य पर कम होता है, ध्रुव पर ज़्यादा होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, 20 केजी के वजन को जमीन के ऊपर एक मीटर की ऊंचाई पर पकड़े रखने के लिए किया गया कार्य। देखिए जमीन के जमीन मान मान लीजिए जमीन है और ये रहा एक मीटर की ऊंचाई, ठीक है। यहाँ पर अगर मिट्टी को पकड़ते हैं, 20 केजी का कोई वजन का कुछ भी चीज़ पकड़ते हैं तो उन पर किया गया आपको कार्य निकालना है। शून्य होगा, 200 जूल होगा, 981 जूल होगा या फिर 20 जूल होगा। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा शून्य, क्योंकि वर्क नहीं होगा। वर्क का मतलब क्या है कि उसमें फोर्स लगे और अगर वो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है तो ही जा कर के वर्क होगा, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट अगर नहीं हो रहा, विस्थापित अगर नहीं हो रहा है तो कार्य भी नहीं होगा, ठीक है। इस कारण यहाँ पे कार्य क्या होगा, जीरो जूल, शून्य जूल। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति की दीवार को धक्का देता है, एक व्यक्ति दीवार को धक्का देता है पर उसे विस्थापित करने में असफल रहता है, तो वह करता है अधिकतम कार्य, कोई भी कार्य नहीं, ऋणात्मक कार्य, धनात्मक परंतु अधिकतम कार्य नहीं, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा कि कोई भी कार्य नहीं किया। क्यों? इसलिए क्योंकि देखिए दीवार पर धक्का तो दे रहा, ताकत तो लगा रहा है, लेकिन दीवार विस्थापित नहीं हो रहा है। अगर कोई भी वस्तु विस्थापित नहीं होगा तो उसमें वर्क डन नहीं होगा, इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट वन देखिएगा कि पहाड़ी पर चढ़ता एक व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है क्योंकि फिसलने की संभावना कम हो जाए, शक्ति संरक्षण हेतु, या फिर अस्थायित्व बढ़ाने के लिए, या फिर तेज चल सके जिसके कारण आगे की ओर झुक जाता है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अस्थायित्व बढ़ाने के लिए। ठीक है, अस्थायित्व बढ़ाने के लिए ऐसा होता है। नेक्स्ट वन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी से भरी डांट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी क्योंकि कांच उष्मा का सुचालक होता है, जमने पर जल का आयतन बढ़ जाता है, जमने पर जल का आयतन घट जाता है, या फिर जमने पर बोतल सिकुड़ती है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जमने पर जल का आयतन बढ़ जाता है। ठीक है, जिसके कारण बोतल जब जमता है तो टूटता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल का आयतन पर क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान 9 डिग्री सेल्सियस से गिराकर 3 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाता है। 9 डिग्री सेल्सियस से गिरा करके 3 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाता है तो आयतन पर क्या परिवर्तन होगा? पानी जम जाएगा, आयतन पहले घटेगा और बाद में बढ़ेगा, आयतन पहले बढ़ेगा और बाद में घटेगा, या फिर आयतन में की परिवर्तन नहीं होगा, कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा कि आयतन पहले बढ़ेगा और फिर बाद में, सॉरी, आयतन पहले घटेगा और फिर बाद में बढ़ेगा। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, पहले घटेगा फिर बाद में बढ़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक झील में तैरने वाली इस्पात की नाव के लिए नाव द्वारा विस्थापित पानी का भार कितना है? पानी का भार कितना है? नाव के भार के बराबर होगा या फिर नाव के उस भार के बराबर होगा जो झील के पानी की सतह के नीचे है, या फिर नाव के भार से ज़्यादा होगा या फिर नाव के भार से कम होगा। कोई भी नाव है उनके द्वारा विस्थापित किए गए पानी, जब उसको पानी में डाला जाता है तो पानी विस्थापित किया गया वो किनके बराबर होगा? ठीक है, मान लीजिए कि नाव इतना दूर तक पानी में डूबा हुआ है तो पानी किनके बराबर होगा? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि नाव के उस भाग के बराबर जो झील के पानी के सतह के नीचे है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, किसी कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ी से पीटा जाए तो उसमें कौन सा नियम लागू होता है? गति के पहले और दूसरे नियम के संयोजन, या गति का तीसरा नियम, गति का दूसरा नियम, या गति का पहला नियम? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गति का पहला नियम। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, गति का पहला नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, कि सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि बर्फ में सड़क की सापेक्षा घर्षण कम होता है, या जब हम अपने पैर से धक्का देते हैं तो बर्फ कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करती, सड़क बर्फ से सख्त होती है, या फिर बर्फ सड़क से सख्त होती है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, बर्फ में सड़क के सापेक्ष घर्षण, सापेक्ष घर्षण कम होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास, थैंक यू।